C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ।
सबक नंबर 7, Usi se Thanda Usi se Garam. मुसन्निफ हैं डॉक्टर ज़ाकिर हुसैन। सफ़ा नंबर 37। एक Lakadhara था। Jungle में जाकर रोज़ लकड़ियाँ काटता और शहर में जाकर शाम को बेच देता था। ये उसका रोज़ का मामूल बना हुआ था। एक दिन उसे ख़याल आया कि आसपास से तो सब लकड़हारे Lakdi काट कर ले जाते हैं, सूखी Lakdi आसानी से मिलती नहीं है। यही बात सोचकर वो दूर अंदर Jungle के चला गया। Sardi का मौसम था, कटकटी का जाड़ा पड़ रहा था। हाथ पांव ठिठुर जाते थे, उसकी उंगलियां बिल्कुल सुन्न हो जाती थी। ये थोड़ी थोड़ी देर के बाद कुल्हाड़ी रख देता और दोनों हाथ मुंह के पास ले जाकर खूब ज़ोर से उनमें Phoonk मारता ताकि वो गर्म हो जाए। बच्चों, Jungle में नामालूम किस किस किस्म की मखलूक रहती है। अल्लाह ताला की मखलूक हर जगह मौजूद है। दरिंदे होते हैं, परिंदे होते हैं, जंगली जानवर होते हैं, लेकिन सुना है उसमें छोटे छोटे से बालिश्त भर के आदमी भी होते हैं। उनकी दाढ़ी, मूछ सब कुछ होती है, मगर ये होते हैं बस मेख ही से। अब मेख होती है छोटी सी कील, इसीलिए Balistiyon को मेख से मिलाया गया है। हम तुम जैसा आदमी उनकी बस्ती में चला जाए तो उसे बड़ी हैरत से देखते हैं कि देखें ये क्या करता है, लेकिन ये हम लोगों से ज़रा अच्छे होते हैं। इनके लड़के किसी परदेसी को सताते नहीं हैं, न उन पर तालियां बजाते हैं, न पत्थर फेंकते हैं। खुद हमारे यहाँ भी अच्छे बच्चे ऐसा नहीं करते, लेकिन इनके यहाँ तो बस अच्छे ही होते हैं। खैर, Lakadhara Jungle में लकड़ियाँ काट रहा था तो एक मियाँ बालिश्तिये भी कहीं बैठे उसे देख रहे थे। इसमें एक तस्वीर है, इसमें Lakadhara खड़ा हुआ है और एक छोटा सा आदमी बैठा हुआ है, यानी Balistiye Miya बैठे हुए हैं।
सफ़ा नंबर अड़तीस। मियाँ बालिश्तिये ने जो देखा कि ये बार बार हाथ में कुछ फूंकता है तो सोचने लगे, ये क्या बात है। देर तक अपनी बताशा सी ठोड़ी अपने नन्हे से हाथ पर धरे बैठे रहे। अब बच्चों देखिए, उनकी जो नन्ही मुन्नी सी ठोड़ी है उसको किससे मिलाया है? छोटे से बताशे से। मगर उनके कुछ समझ में नहीं आया तो ये अपनी जगह से उठे और कुछ दूर चलकर फिर लौट आए कि ना मालूम कहीं ये पूछने से आदमी बुरा ना मान जाए। मगर फिर उनसे रहा नहीं गया। आखिर को ठुमक ठुमक कर लकड़हारे के पास गए और कहा, सलाम भाई, बुरा ना मानो तो एक बात पूछें। लकड़हारे को ये ज़रा सा अंगूठे बराबर आदमी देखकर ताज्जुब भी हुआ और हंसी भी आ गई। अब बच्चों देखिए कितनी प्यारी मिसाल है। बालिश्तिये की मिसाल किससे दी है? छोटे से अंगूठे से। मगर उसने हंसी रोक कर कहा, हाँ हाँ भाई ज़रूर पूछो। बस ये पूछता हूँ कि तुम मुंह से हाथों में Phoonk ही क्यों मारते हो? लकड़हारे ने जवाब दिया, अरे भाई Sardi बहुत है, हाथ ठिठुर जाते हैं, मैं मुंह से Phoonk कर उन्हें ज़रा गर्म कर लेता हूँ, फिर ठिठुरने लगते हैं, फिर Phoonk लेता हूँ। अब मियाँ बालिश्तिये ने अपना सुपारी जैसा सर हिलाया और कहा, अच्छा अच्छा ये बात है। यह कहकर Balistiye Miya वहाँ से खिसक गए, यानी वो वहाँ से चले गए, मगर रहे आसपास ही और कहीं से बैठे बराबर लकड़हारे पर नज़र रखे हुए देखते रहे कि वो अब क्या करता है। सफ़ा नंबर उनतालीस। दोपहर का वक्त आया। लकड़हारे को खाना पकाने की फिक्र हुई। इधर उधर से दो पत्थर उठाकर चूल्हा बनाया। उसके पास छोटी सी हांडी थी। आग सुलगा कर उसे चूल्हे पर रखा और उसमें Aloo उबलने के लिए रख दिए। गीली Lakdi थी, इसलिए आग बार बार ठंडी हो जाती, तो लकड़हारा मुंह से Phoonk कर तेज कर देता था। अब बालिश्तिये ने दूर से देखकर अपने जी में कहा, अरे अब ये फिर फूंकता है, क्या इसके मुंह से आग निकलती है? <laughs> लेकिन चुपचाप बैठा देखता रहा।
लकड़हारे को भूख ज़्यादा लगी थी, इसलिए चढ़ी हुई हांडी में से एक Aloo जो अभी पूरे तौर पर उबला भी नहीं था, निकाल लिया। उसे खाना चाहा तो वो ऐसा गर्म था जैसे आग। उसने मुश्किल से उसे अपनी एक उंगली और अंगूठे से दबाकर तोड़ा और मुँह से फू फू करके फूकने लगा। यहाँ पर एक तस्वीर बनी हुई है, उसमें लकड़हारा बैठा हुआ है, उसके हाथ में एक Aloo है और Balistiye Miya वापस जा रहे हैं। अरे, बालिश्तिये ने फिर जी में कहा, ये फिर फूंकता है? अब क्या इस Aloo को Phoonk कर जलाएगा? लेकिन Aloo जला जलाया कुछ नहीं, वो तो थोड़ी देर फू फू करके लकड़हारे ने उसे अपने मुँह में रख लिया और गप गप खाने लगा। अब तो इस बालिश्तिये की हैरानी का हाल ही मत पूछो, उससे फिर रहा नहीं गया और ठुमक ठुमक फिर लकड़हारे के पास आया और कहा, सलाम भाई, बुरा ना मानो तो एक बात पूछें। सफ़ा नंबर चालीस। लकड़हारे ने कहा, बुरा क्यों मानूँगा, पूछो। बालिश्तिये ने कहा, तुमने सुबह मुझसे कहा था कि मुँह से Phoonk कर अपने हाथों को गरमाता हूँ, अब इस Aloo को क्यों फूंकते थे? ये तो खुद बहुत गर्म था, उसे और गरमाने से क्या फ़ायदा? अरे नहीं मियाँ टिल्लू, ये Aloo बहुत गर्म है, मैं उसे मुँह से Phoonk कर Thanda कर रहा हूँ। बात तो कुछ ऐसी ना थी, मगर ये सुनकर मियाँ बालिश्तिये का मुँह पीला पड़ गया। डर के मारे गप गप कांपने लगे। बराबर पीछे हटते जाते, मगर लकड़हारे से डर कर वो कुछ सहम से गए थे। जरा सा आदमी यूँ ही देखकर हँसी आए, लेकिन इस थर थर कप कप की हालत में देखकर तो हर किसी को हँसी भी आए और रंज भी हो, मगर लकड़हारे को भी हँसी आई। लेकिन वो भला मानस आदमी था, यानी वो दिल का बहुत अच्छा इंसान था।
उसने आखिर पूछा कि क्यों मियाँ, क्या हुआ कि जाड़ा बहुत लग रहा है? मगर मियाँ बालिश्तिये थे कि बराबर पीछे ही हटते चले गए और जब काफ़ी दूर हो गए तो बोले, ना जाने क्या बला है, कोई भूत है या जिन है, Usi se Thanda Usi se Garam, हमारी अकल में तो ये बात नहीं आती। और सच ये है, उन मियाँ बालिश्तिये की नन्ही सी खोपड़ी में आने की ये बात थी भी नहीं। सवालात। एक, Lakadhara अपनी गुजर बसर कैसे करता था? दो, Sardi की वजह से लकड़हारे की क्या हालत थी? तीन, Lakadhara लकड़ियाँ काटने के दौरान क्या कर रहा था? चार, बालिश्तिये ने लकड़हारे से क्या पूछा और उसने क्या जवाब दिया? पाँच, हैरान बालिश्तिये के दोबारा सवाल करने पर लकड़हारे ने क्या बताया? छः, लकड़हारे का जवाब सुनकर बालिश्तिये की क्या हालत हुई?
अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक Urdu Guldasta का ध्वनि पाठ। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर अफशान सिद्दीकी, तकनीकी समन्वय बटी लैंगलिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.